जैशी नरीशी, मैं हो इस्टर संदर सक्साया, स्वागत करती हूं आप सबीका, आज हम आपको प्री राशी फिल बता रहे हैं, तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं, मेश राशी से मेश राशी वालग, सास्त आपका बैलन्स रहेगा, आपका धन संपती बनी रहेगी, परवा आपकी थोड़ी ताल मिल के साथ, लेकिन काम आपकी बनते रहेंगे, आपको करना क्या है, अगले 6 रंग शूब रहेगा, आरा फिरोज रंग पहनेंगे, मगण गणेश की सेवा करेंगे, तो निश्यत रूप से आपका दिन अच्छा रहेगा, नेक्स नंबर पर आती है, आपका सुआस्त अच्छा बना है, धन सपती के मामले में काम हो जाएगा, पैसा आएगा, जाएगा, काम होता रहेगा, और वहवसाई के मामले में यही है, परवार, प्रेम और वहवववज जीवन आपका अच्छा है, बहतर बना हुआ है, आपको 5 नंबर आपके लिए श जुब है रंग है सलेटी है तो और भागें का आपका लाकी लंबर पाँच रहेगा आपको सुस के मामले में बढ़िया रहेगा दन संपती में थोड़ी से आपको खिच उपको खचावट है पनी की पैसे की थोड़ी तंगी मिनि रहेगी परिवाल के साथ आपका तालमिल यह विश्या से कहा है कि 100% perfect कोई भी नहीं होता है, बैलन्स बना के रखना पड़ता है लाइफ में, आपको तीन नंबर आपके लिए लगी रहेगा और आपको गुलाबी रंग का प्रयोग करना चाहिए और घर में अक्यूरम रखे या मचली को चारा डालेंगे तो आपके ल करन संपती में भी थोड़ी बहुत दिक्कत आएगी परिवार के साथ बैलन्स रहेगा प्यार में अपकी थोड़ी दिक्कत है वैक जीवन में भी आपका बहुत अच्छा नहीं है यानि कि आप लोग थोड़ी से कारकराशी वाले जो हैं जल तक से प्रभाईत होते हैं इनक इसलिए बहुत ज़्यादा सोचते हैं कि इनके वो चंदमा बड़ा हावी रहता है चंदमा है करकराशी के सौमी तो इसलिए आप थोड़ा परिशान रहते हैं दिमाग से ज़्यादा सोचते हैं नहीं है दिल से ज़्यादा सोचते हैं तो जो दिल से ज़्यादा सोचते हैं गाहे को खिलाएंगे, हरा चारा गाहे को खिला सकते हैं, तो इस से लिश्य दुरूप से आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, नेक्स आती है सिंगराशी, सिंगराशी वाला सौस अपकर डामडोल है, थोड़ा बात, बहुत अच्छा भी नहीं, बहुत खराब भी नहीं, पांच नहीं है, आपको लाल मरून रंग पहनना चाहिए, और घर में जो है, आपको आपको अन्मान जी की पूजा करेंगे, तो उनिश्य दूरूप से आपको लाव मिलेगा, अब आती है कन्या राशी, तो कन्या राशी वालो स्वास अब का अच्छा है, धन्संबधी का म फिर भी थोड़ा बत अपन डाउन होता है, लाइफ है, क्योंकि मैंने आपको पताया, 100% कभी होई होता ही नहीं है, तो थोड़ा सापको अपना ध्यान रखना है, कन्या राशी वालो, चार नंबर आपको लिए शूप रहेगा, और आपको क्या करना है, आपको मालक्ष्मी कि सेवा पोजा पाट करनी चाहिए, इससे आपके लिए अच्छा टाइम रहेगा, और आप क्या कर सकते हैं, पेले रंग के वस्तुर का प्रोक कीज़े तो आपको निश्य दुरूप से लाब मिलेगा, नेक्स नंबर पर आती है, तूला राशी, तूला राशी वालो, आप पसाई भी आपका ठीक ठाकी रहेगा, मगर फिर भी अंद्विशास मत कीज़ेगा, और मैं तो हमिशे से ही कहती हूँ कि संबंज आपके प्रेम संबंद हो, चाए पती पतनी का संबंद हो, या आपका बिजनिस भी हो, कुछ भी हो, थोड़ा सोच समझ लिया करो, अंद्व आपके लिए, क्या है, छे नंबर आपके लिए लखी रहेगा, और आपके लिए जो कपड़ा है, हारा फिरोसी पहनेंगे, तो फर्क पड़ेगा, आपके लाइफ में, इसके साथ साथ थोड़ा सा तीर से संबंद तो जा नहीं सकते हैं, क्योंकि आज काल लोकड़न थोड़े बहुत अपन डाउंस तो मैंने आपको हमिशे से पूरा सिभी की लाइफ में लगा रहे थे हैं, लेकिन स्वास आपका अच्छा है, दंसंपत्ती का टाइम भी अपच्छा है, पैसा आएगा, जाएगा काम होता रहेगा, परिवार आपका बढ़ी आ रहेगा, प् पहना चाहिए, शेंदेव की थोड़ी पूजा पाट करेंगे, थोड़ी से सूर्यदेव के भी पूजा कर सकते हैं, तो निश्यत रूफ से आपको लाप मिलेगा, नेक्स नमबर पर आती है धनुराशी, धनुराशी वाल आपको स्वास अच्छा रहेगा, बढ़िया है, ल आपका शूबंग 5 है, लाल रंग आपके लिए शूब रहेगा, और आपको मातल लक्षमी की पूजा पहट अरादना करनी चुएंगे, नेक्स नमबर पर आती है मकराशी, मकराशी वालो स्वास अच्छा रहेगा, धन संबती के बाद में बाद में बोलों कि ये पैसा आए और मकराशी वालो, हाला फिरोजा क्लर आपको पहन लेना चाहिए, और गाएं कुत्ता कोवा इनको रोटी देंगे तो अच्छा रहेगा, और हाँ मकराशी वालो आपको समझा देती हूँ, आपको आथ लोक आते हैं, शनी की राशी में, ठीक है, साड़े साथी चल रही है, अंति में आप पे चल रहा है, ध्यान रखेगा, तो अब हम बात करेंगे, आगे हमारी जो नेक्स राशी है, वो है कुमराशी, कुमराशी शनी की साड़े साथी चल रही है, तो कुमराशी वालो आपका स्वा सच्छा रहेगा, धनसम पत्ती भी ठीक रहेगी, परिवार में 27 शनीवार तक, या 26 शनीवार तक, रोज एक नारे लेना है, सिफ शनीवार को, उसमें कसार भरना है, कसार तो आप जानते हैं, जो आटे को देसी घी में तलते हैं, उसके अद उसमें चीनी मिला देते हैं, उसे ठंडा कर देते हैं, उसमें पंच मिवार डाल सकते हैं, तो बोलना है कि मेरे शरीपे, मेरी सात्मा पे जो भी मेरे पूर जर्म के करब हैं, पाप हैं, जिसके उसे शरीपे मुझ से नाज है, कोई भी देवी देपता है या ग्रहे नरा से, उसको श्रमा करें और इसके लिए मैं चीटों को भुजन कराने के विस्ता करा रहा हूं या करा पीपल के पेड़ या बर्गत के पेड़ की जड़ के पार स्थोड़ा खोद के गड़ा पे गाड़ देना, थोड़ा अपने उपर खोला हूआ है, तो चीट के अपने अप लग जाएगी, इस बाइगो कीजिएगा, शरीट के साड़े साती आपको ज़दा दिक्कत नहीं कर करेगी क्योंकि जो चीटों का सेवा करते हैं, शरीदेव उनको परशान नहीं करते हैं, तो अब हम नेक्स नमबर पे आते हैं, हमारी जो राशी है, वो बताऊंगी, लेकिन फूम राशी होला आपको स्वास ठीक है, धन संपत्ती भी ठीक है, परिवार में आपको खटर साय और वैक जीव ने भी थोड़ी बत उतार चड़ाब तो ही, मैंने आपको बता दिया है, तीन नमबर अगले शुब है, आपको सिल्वार से ले टिकलर पहनना चाहिए, चांदी से बनी भी कोई गाएं का दान कर सकते हैं, या गाएं की सिवा करेंगे, उस्षी दूरुब समंध भी अच्छे हैं, वैसाय में अपन डाउन थोड़ा बात वैक जीवन की इस्तिती भी बैलेंस के साथ बनी रहेगी, बहुत अच्छी भी नहीं है, बहुत बोरी भी नहीं है, होसा थोड़ा बात जगड़ा हो जाए, तो आपको क्या करना है, आपको नौ नमबर आपक हो, तो 8126-476-999 पर WhatsApp कर सकते हैं, थैंक यू सो मच